उस दुष्ट रावण ने जटायु को युद्ध में परास्त कर दियो और रक्त रंजित कर दियो और सीता मैया को लेकर उड़ गयो। और जे सब जानकर श्री राम ने कही,
लक्ष्मण मेरा धनुष लाओ, लक्ष्मण मेरा धनुष लाओ, लक्ष्मण मेरा धनुष लाओ।
जे सब क्या है? हम्म? स्वामी, स्वामी, किसने किया ये?
क्या कर रहे हो बाबा? संभालो स्वयं को। पिछली बार बच गए थे, इस बार नहीं बचेंगे। मैया देख रही है। मैं राम कथा सुनकर स्वयं को रोक नहीं पाया। अब आप और मत फंसाओ मुझे, बल्कि आप तो मनाओ मैया को, ताकि ये मुझे घर से बाहर जाने दे।
बोलो भी।
जे धनुष तान के खड़ो है, आप हाथ जोड़ के खड़े हो, जे सब चल क्या रहो है?
फंस गए दोनों।
अब आप ही संभालो।
मैं मैं कैसे?
आपने ही हाथ जोड़ा था, अब समझाओ मैया को।
अरे पर भावुक तो तुम भी हुए थे, तुम समझाओ।
कोई कछु मुझे भी बताएगो क्या चल रहा है? बोलो जी,
सोचो मत बाबा, संभालो।
बताओ भी।
सियावर रामचंद्र की है।
जय जी। आपस में कौन सी खिचड़ी पका रहे हो दोनों बाबा लल्ला?
तुमने भूल की यशोदा,
क्या बोल?
तुमने कही ना कि हमारा कान्हा राम जी की तरह ना दिख तो, पर देखो कितना अच्छा अभिनय किया कान्हा ने, बहुत बढ़िया कान्हा। एक पल के लिए तो ऐसा लगो मानो श्री राम स्वयं क्रोध में आ गए हो।
इसका अर्थ जे है कि आप दोनों रामलीला कर रहे थे, हैं?
<laughs>
पर लल्ला एक बात तो बता, तुझे कैसे पता चलो कि अब राम जी धनुष बाण उठाने वाले हैं? बोल।
यशोदा कितनी भोली हो तुम। अरे इतनी शीघ्र भूल गई। कितनी बार तुमने लल्ला को रामायण सुनाई है।
तू अभिनय कर रहा था? हाँ? पर जे इस आयु में इतना अच्छा अभिनय कर रहा था।
अरे तुम्हारा ही तो लल्ला है। मेरा कहने का अर्थ ये है कि तीव्र बुद्धि, प्रतिभावान है तुम्हारा लल्ला।
हाँ तो जे बोलो ना कि मैंने अपने लल्ला को अच्छी शिक्षा दी है, अच्छे संस्कार दिए हैं।
बिल्कुल दिए, पर इसे हम सांसारिक शिक्षा ना दे पाए यशोदा, और इसे वो तब तक ना मिलेगी जब तक ये स्वयं अपनी दृष्टि से संसार को ना देखेगा।
यशोदा, सोचो जब ये बाहर जाएगा तो नदी, पहाड़, पशु पक्षी, खेत खलियान कितना कुछ देखेगा, आसपास के वातावरण को समझेगो, अपने मित्रगणों के साथ खेलेगो, उन्हीं की तरह मुक्त होकर। कितना अच्छा लगेगा इसे, कितना कुछ सीखेगो। मेरा तो मानना यही है कि अब तुम्हें लल्ला को बाहर जाने की अनुमति दे देनी चाहिए, ताकि आज जो हो वो फिर से ना हो।
पर
पर क्या यशोदा, तुम ये चाहोगी कि हमारा लल्ला जीवन भर ऐसे ही घर में बैठो रहे, या जब भी कहीं जाए तो ऐसे ही वापस आए जैसे आज आए हो? बताओ, यही चाहती हो तुम? तो इसे अपने अपने सखाओं के साथ खेलने दो, अपनी दृष्टि से ओझल होने दो, अपने स्वर और दूरी के बंधन को समाप्त कर दो यशोदा। जब ये संसार को स्वयं अपनी दृष्टि से देखेगो तभी इसे उसके बारे में पता चलेगा। तब सोचो इसे कितना कुछ नया सीखने को मिलेगा। तभी होगो इसके संपूर्ण व्यक्तित्व को विकास।
आप ना ऐसी गोल गोल बातें करके अपनी बात मनवा ही लेते हो। लल्ला, कल से तू अपने सखाओं के साथ बाहर खेलने जा सकता है।
ये हुई ना बात। आप बहुत अच्छी हो मैया, और आप भी बहुत अच्छे हो बाबा।
<laughs>
तू भी बहुत अच्छा है मेरे लल्ला।
मेरी मनोकामना पूरी करने के लिए धन्यवाद नारायण।
तू तो यही विशेष मांग रहा था पूजा के समय। हाँ हाँ। <laughs>
प्राप्ति, स्वामी ठीक तो है ना?
वैद्य जी का कहना है सुबह तक प्रतीक्षा करनी होगी, उसके बाद ही कुछ बता पाएंगे वो।
बाबा, मैया मुझे सच्ची में बाहर जाने तो देगी ना?
यह आशंका तो मुझे भी है कान्हा कि कहीं तेरी मैया का हृदय परिवर्तन ना हो जाए।
कान्हा जी ले, रख ले,
ये क्या है?
कछु अधिक ना है, फल रखे हैं।
पर फल की क्या आवश्यकता है, निकट ही तो जा रहा है, भूख लगेगी तो आ जाएगा वो।
इसे अचानक से भूख लगी आई तो, और इतनी के जे नियंत्रण ना रख पाया तो?
अब
रहने दो बाबा, मैया का प्रेम उमड़ रहा है, फलों के चक्कर में कहीं मुझे भी ना रोक दे।
हाँ हाँ उचित है कान्हा, ले जा ले जा।
रुक,
अब क्या होगा मैया?
मैं तुझे जाने ना दे सकती।
जो सोचा था वही हो रही है।
रुक जा, तेरे दाव को तो आ जाने दे, तुझे अकेले ना जाने दे सकती मैं।
चल कान्हा। मैया अब तो जाओ।
हाँ जा,
पहले छोड़ो तो मैया, फिर तो जा पाऊंगा।
हाँ हाँ जा। कान्हा किसी अपरिचित से बात मत करियो और अपने दाव के साथ ही रहियो।
अरे तुम कहाँ चली?
वो लल्ला।
लल्ला को जाने दो। देखो यशोदा, यदि आज तुम उसके साथ चली गई ना तो कान्हा सदैव तुम्हारे आंचल पर निर्भर रहने के लिए विवश हो जाएगा। अपनी आंचल की छांव से बाहर निकलने दो उसे। थोड़ी धूप भी आवश्यक होती है ना स्वास्थ्य के लिए। हाँ?
ये तो बात सुंदर है, कितना अच्छा लग रही है ना दाऊ। वैसे यही ना अपने खेल का स्थान जहाँ सब जन खेलने आते हैं, पर अभी तक तो यहाँ कोई आया ही ना।
क्योंकि कान्हा, अभी तक तूने किसी को बुलाया ही नहीं।
ओ हाँ,
श्रीधमा,
वसंता, वसंता कहाँ गो?
अरे ऐसे भाग के आने की क्या आवश्यकता थी।
तोड़ दिया कैसे?
अब मैं तुम सबके साथ कहीं भी खेलने जा सकता हूँ।
लगता है स्वामी की चेतना वापस लौट रही है।
यशोदा, मैं बाहर जा रहा हूं।
Krishna Krishna Hare Krishna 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 Murli Manohar Krishna Gopala Govinda हे दामोदरा। Krishna Krishna Hare Krishna Krishna.
आ तो गए, अब खेले क्या?
मैं भी वही सोच रहा हूँ कि क्या खेले।
किसे ढूंढ रहे हो कान्हा? हम सब तो यही है।
पता है मुझे, पहलो दिन है ना आज लल्ला को। तुम्हारे लिए तो बड़ी कठिनाई से बीता वो ये दिन।
अधिक मुस्कुराने की आवश्यकता ना है, मैं ठीक हूँ। और ऐसा भी ना है कि मेरा किसी कार्य में मन ना लग रहा। वो तो छोटी मोटी भूल हो जाती है ना कभी कभी।
छोटी माँ की स्मृति आ रही है ना?
मैया के घर पे मन ना लग रही होएगो।
ना ना, वो तो अवश्य ही तुम्हारे लिए कुछ विशेष बना रही होगी। तो हम भी कुछ विशेष बनाए। क्या?
क्या?
क्या? तो हम भी कुछ विशेष बनाए। पहले पहले खा लो फिर बोलो।
गोकुल का राजकुमार आज पहली बार बाहर खेलने आयो है। इसका महल बनाते हैं।
हाँ, उत्तम विचार।
बड़ा, बड़ा आएगा। महल बनाने से पहले भूमि को समतल करना पड़ेगा। हाँ तो चलो।
मैं करूं?
हाँ।
स्वामी, महाराज, आप ठीक तो है ना? स्वामी, स्वामी,
स्वामी,
अब महल बनाना आरंभ करते हैं और अब हमें रेत की आवश्यकता होगी।
मैं, मैं, मैं लेके आता हूँ। मैं ले आयो।
पर ये तो सूखी रेत है, जल भी तो चाहिए हमें।
नदी से लाना पड़ेगा।
मैया ने नदी के पास जाने को मना किया है।
जे रही हो जल।
पर यहाँ तक कैसे लाए? श्रृंखला बनाते हैं।
स्वामी,
कान्हा इनसे उद्यान बनाते हैं। एक बार मेल बन जाए फिर मैं बनूंगा उसका परी।
चिपकली। सर्वोत्तम प्रहरी है तू।
लो सखाओ, बन गयो गोकुल के राजकुमार का महल।
ठहरो ठहरो, इस पे कान्हा की कोई ध्वजा तो है ही नहीं।
इधर उधर खोजने की आवश्यकता नहीं है प्रभु, ध्वजा तो आपके पास ही है।
ध्वजा का प्रबंध मैं कर दूंगा, बस एक डंडी चाहिए मुझे।
ये रही डंडी। इसका बस चले तो ये डंडी भी खा जाए।
चिंता मत कर सुबल, तेरे खाने के लिए डंडी से उत्तम वस्तु है मेरे पास। महल बनने के आनंद में अब होगो राजसी भोग। ये रही ध्वजा और ये रही उसकी डंडी।
Krishna Krishna Hare Krishna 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 Murli Manohar Krishna Gopala Govinda हे दामोदरा।
अरे हमारे राजकुमार की ध्वजा उड़ गई।
राजकुमार नहीं, सखा कहो मधु। और ध्वजा की तो चिंता ही मत करो।
ये तो तेरे रथ पे जाके अटक गई।
अभी उतारता हूँ।
अरे रुको रुको रुको, अरे रुको रुको। कान्हा, वहाँ मत चढ़, पुरानी सकट है, टूट गई तो चोट लग जाएगी तुम्हें।
कछु ना होगो दाओ। सुना ना आपने, ये सकट ना है, ये तो मेरा रथ है।
स्वामी,
मुझे मुझे यहां कौन लेकर आया? किसने की मेरी तपस्या भंग? बोलो।
आपकी तपस्या तो तभी भंग हो गई थी स्वामी, जब आपको ये तीर लगा था और आप अचेत हो गए थे। पर बड़ी ही विचित्र बात है, वो तीर तुणीर से अपने आप चला कैसे और कैसे?
विष्णु, उसी ने की है मेरी तपस्या भंग, उसी ने चलाया है वो मायावी तीर।
ध्वजा मिल गई, ध्वजा मिल गई। आ मैया, मैया,
कान्हा बहुत अधिक चोट तो ना लगी?
ध्यान से देख कान्हा, कहीं नील तो ना पड़ गया है?
पैर में लगी है ना? एक बार मुझे भी बहुत तीव्र लगी थी। सूज तो ना गया?
केवल प्रश्न ही पूछते रहोगे, कोई मुझे उठाएगा भी।
कान्हा संभाल के। वैसे थोड़ा लाल तो लग रहा है कान्हा, लगता है भीतरी चोट। पीड़ा अधिक है क्या?
हाँ दाऊ, बहुत अधिक है।
कान्हा क्या होगा? कान्हा चोट लगी है, बहुत पीड़ा हो रही है क्या?
धड़ाम से गिरा था, चोट लगी है तो पीड़ा तो होगी ना।
पीड़ा हो रही है?
लगी है तो पीड़ा होगी ना।
अरे तो क्रोधित क्यों हो रही है यशोदा? चलो पट्टी बांध देता हूँ।
रहने दो जी, पट्टी लगाने का समय ना है मेरे पास, हल्दी लगा लूंगी ठीक हो जाएगा। अभी कुछ बनो भी ना है, कान्हा भूखा प्यासा आता ही होगा।
यशोदा पर
कहीं ना
औषधि लगानी पड़ेगी। तू घर चल, घर पे औषधि लगा देती हूँ तुझे। क्या होगा? कष्ट बढ़ गए हो क्या?
कान्हा चला नहीं जा रहा क्या?
तो फिर रो क्यों रहे हो? दाऊ, मैया को पता चला मैं पहले दिन ही गिर गई हूँ, तो मेरा घर से निकलना बंद कर देगी। हाँ ये पक्की बात है।
अच्छा अच्छा, रो मत, मेरा घर यहाँ निकट में ही है, वहां ले चलती हूँ, फिर औषधि लगा दूंगी तो झट से ठीक हो जाएगा, फिर चले जाइए अपने घर, ठीक है? चलो।
नहीं, मुझे मेरी मैया के पास ही जाना है।
है? मैया को बताना भी ना है और मैया के पास जाना भी है।
कान्हा तो चिंता मत ही कर, हम कैसे भी ताई जी को मना लेंगे, पर उन्हें तेरा घर से बाहर निकलना बंद ना करने देंगे।
सच्ची?
हाँ सच्ची।
हाँ सच्ची।
चल तुझे घर ले चलते हैं।
कितना अच्छा हो तो ना यदि कान्हा मेरे घर आने के लिए मान जातो।
फिर अपने हाथों से बहुत प्यार से माखन खिलाती।
बस कान्हा, अब कुछ ही दूर और है, हम घर पहुंचने ही वाले हैं।
मैं भी ना कैसी कैसी कल्पना करने लगी, ना जाने कान्हा का मेरे घर आना और माखन खाना मेरे भाग में लिखा है भी कि ना।
चिंता मत करो जानकी, अपनी माखन चोरी की लीला का आरंभ मैं तुम्हारे घर से ही करूंगा।
लगता है घर पहुंचने की प्रसन्नता में तेरे पाँव की पीड़ा अपने आप ही समाप्त हो गई।
नाना, बहुत कष्ट है सच्ची।
हाँ हाँ चलो, शीघ्र चलो।
पट्टी अधिक तो नहीं कस गई महाराज?
और कसो।
महाराज, पीड़ा के लिए ये औषधि।
मेरी वास्तविक पीड़ा वो विष्णु अवतार है, इसलिए ये औषधि मुझे कोई लाभ नहीं देने वाली।
लाभ होगा और किस वस्तु से होगा ये भी मैं जानती हूँ। महाराज, कृपया आइए मेरे साथ।
कान्हा को गए कितनी देर हो गई। यहाँ मैं उसकी स्मृति में बावली हुई जा रही हूँ। पता ना वहां उसे एक बार भी मेरा स्मरण भी हुआ होगा कि ना। वो तो मगन होके खेल रहा होगा। मैं भी ना कछु अधिक ही सोचती हूँ सच्ची।
आ क्यों मेरा कान्हा? जे क्या होगा? हाँ
कान्हा, चोट लग गई क्या?
क्या होगा कान्हा? पीड़ा हो रही है लल्ला। हाँ
हाँ
कितो भोला है जी, अभी पल भर पहले तक कष्ट भूलकर मुस्कुरा रहा था, पर अपनी मैया को देखते ही सारा कष्ट फिर से स्मरण होगा इसे।
मैं अभी हल्दी का लेप लेके आती हूँ, फिर तेरी सारी पीड़ा ऐसे लुप्त हो जाएगी।
लल्ला, बस कुछ समय प्रतीक्षा कर ले। तेरी मैया से तो कष्ट को भी भय लगता है। देखना, जैसे ही वो लेप लगाएंगी कष्ट ऐसे भाग जाएगा।
हाँ मैया,
हाँ लल्ला,
हाँ मैया।
बस लल्ला बस। लल्ला देख, जे हल्दी का लेप है जे बहुत चमत्कारी होतो है। कहीं भी कट जाए या कहीं चुभ जाए, रक्त निकल आए, कितनी भी पीड़ा क्यों ना हो, जे सब ठीक कर देतो है।
मैया, आपको भी तो चोट लगी है।
जे तो कछु ना है लल्ला।
उंगलियां है पंथ जिसकी, सीख जीवन ग्रंथ जिसकी। जननी बन करती सृजन, होती ममता तो अनंत उसकी। माता माता तू ही सारे जग की है विधाता। प्रेम है तेरा ऐसा निराला, विवश हो कर आए जगपाला। Yashomati Maiyaa Ke Nandlala, Yashomati Maiyaa Ke Nandlala, Yashomati Maiyaa Ke Nandlala, Yashomati Maiyaa Ke Nandlala.
ये हल्दी का लेप है मैया, ये बहुत चमत्कारी होतो है। कहीं भी कट जाए, चुभ जाए या रक्त निकल आए, ये भी पूरी ना हो, सब ठीक कर देते हैं।
कितना शक्तिशाली है मेरा लल्ला। हम्म,
कितनी शक्तिशाली है मेरी मैया।
बस कुछ ही समय में तेरा घाव सूख जाएगा। हम्म, फिर घाव स्वयं पूछेगा तुझसे, कान्हा ये कष्ट क्या होता है?
ये कुछ समय में सूख जाएगा मैया, इसका बाद आपका घाव स्वयं पूछेगो, कान्हा की मैया ये कष्ट क्या होतो है।
अच्छा सच्ची सच्ची बता, कौन सी शरारत की तूने कान्हा कि जे इतनी अधिक चोट लग गई?
अच्छा सच्ची सच्ची बताओ, कौन सी शरारत की थी जो इतनी चोट लग गई?
<laughs> कैसा संजोग है ना यशोदा, मैया और लल्ला को एक ही दिन चोट लगी है।
ना, जे संजोग ना है नंद जी। बता किसकी भूल से लगी है जे चोट? हम्म?